यज्ञात्वा न पुनर्मोहमेवं यास्यसि पाण्डवः, येन भूतान्यशेषेण द्रक्ष्यस्यात्मन्यतो मयि। जिसको जानकर फिर इस प्रकार मोह को तू प्राप्त नहीं होगा, और हे अर्जुन, जिस ज्ञान के द्वारा सर्वव्यापी अनंत चेतन रूप अपने अंतर्गत समष्टि बुद्धि के आधार संपूर्ण भूतों को देखेगा और उसके उपरांत मेरे में अर्थात सच्चिदानंद स्वरूप में एक ही भाव हुआ सच्चिदानंदमय ही देखेगा। यज ज्ञात्वा, यत ज्ञात्वा, जिसको जानकर, पुनः एवं मोहम, फिर तू कभी मोह को प्राप्त नहीं होगा। येन आत्मनि अशेषेन, इस ज्ञान के द्वारा तो उस सर्वव्यापी अनंत सच्चिदानंद को अपने ही आत्मा में अनुभव कर लेगा, अपने ही भीतर उसको जानेगा कि जो समस्त भूत का आधार है, समस्त भूत माने पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश का जो आधार है वही सच्चिदानंद घन तू है। अतो मयि, ऐसा हो जाने पर मेरे ही स्वरूप में तू एकीकार हो जाएगा। यज्ञात्वा, जिसको जानकर, जिस तत्व को जानकर, यास्यसि पांडवः, यास्यसि अर्थ तुझे प्राप्त हो जाएगा। हे पांडव, तुझको वह तत्व ज्ञान के द्वारा उस तत्व स्वरूप सच्चिदानंद की प्राप्ति होगी। कैसे? तू अपनी ही बुद्धि के द्वारा अपने ही आत्मा में उस ब्रह्म का दर्शन करेगा। आत्म राम राम है आत्म चीनस गुरु विचारा रे। ये गुरु की दी हुई विचार है जो तेरी बुद्धि में स्थित होगी और तुझे इसका प्रकाश हो जाएगा, तुझे इसका अनुभव हो जाएगा। अपि चेदसि पापेभ्यः सर्वेभ्यः पाप कृतमः सर्वं ज्ञान पलैव नैव व्रजिनं संतरिष्यसि। यदि तू सब पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है तो भी ज्ञान रूप नौका द्वारा निसंदेह संपूर्ण पापों को अच्छी प्रकार तर जाएगा। अपि चेदसी, चेत अर्थ यदि, यदि तू सर्वेभ्यो पापेभ्यो, पापियों में भी सबसे बड़ा पापी हो, छोटा मोटा नहीं, पापियों में भी सबसे बड़ा पापी है। अगर पाप कृतम, अधिक पाप करने वाला तू रहा है, तो भी ज्ञान लवैने लवेन, इस ज्ञान रूपी नौका में बैठकर व्रजिनम संतरिष्यसि, तो अच्छी प्रकार इस भव सागर को तर जाए। चिंता ना कर, तेरे कर्म कैसे थे उसकी तू फिक्र ना कर, जो बीत चुका सो बीत चुका। जिन कर्मों के संस्कार तेरे चित्त में है पड़े रहने दे, कोई बात नहीं। तू बस समर्पित भाव से इस ज्ञान का चिंतन कर, इस ज्ञान की नौका में सवारी कर, और अगर तू इस ज्ञान नौका में बैठ गया, व्रजिनम संतरिष्यसि, निश्चित ही तू पार जाएगा। नेवर एवर डाउट इट. समझे आप इसको? आपको सपना आया और सपने में आप देखते हैं कि आपने किसी की हत्या कर दी, किसी को मार दिया, कत्ल कर दिया, चोरी कर ली, डाका, दुनिया भर के दुष्कर्म विकर्म कर रहे हो, और आंख खुल गई। अब क्या? वो जितने तुमने कर्म किए उनका क्या दंड मिलेगा? क्या दंड? स्वप्न था, झूठ था। जब तक स्वप्न चल रहा तब तलक तुम कुछ अपराध करो, और ये भी हो सकता है कि सपने की ही पुलिस तेरे पीछे लग गई और सपने की पुलिस ने पकड़ लिया, तुझे दंडित किया, तुझे सजा दी, पर आंख खुल गई। फिर क्या? ना वो कर्म, ना वो सजा, ना वो जेल, ना पुलिस, ना वो अदालत, कुछ भी नहीं। ये जागृत तुम्हारी खुली आंख का स्वप्न है, और इस खुली आंख के स्वप्न में तुमने जो भी कर्म किए, जो भी कर्म तुमसे हुए, ज्ञान तुम्हें नींद से जगाता है और जगते ही यह जागृत स्वप्न झूठ हो जाता है।
रात स्वप्न में तुम्हारे पीछे सांप आ गया, सांप तुम्हें डसना चाह रहा है, तुम भाग रहे भाग रहे भाग रहे, सांप पीछे पीछे पीछे, तुम पेड़ पर चढ़ गए, सांप वहां भी, तुम नीचे उतरे, सांप वहां भी, तुम पानी में गए, सांप वहां भी, सब जगह पीछा कर रहा है। डर के मारे आंख खुल गई। अब क्या करोगे? बंदूक ढूंढोगे उस सपने के सांप को मारने के लिए? कोई डंडा उठाओगे? किसी सपेरे को बुलाओगे? सोए हुए घर के किसी सदस्य को जगाओगे कि जगो जगो सांप आ गया सांप? और मान लो तुम ऐसा कर्म कर दो, चिल्लाओ सांप है सांप है, और सब लोग लठ डंडे लेके आ जाए और बोले कहाँ? बोले सपने में। डंडा तुम्हारे सर में मारेंगे, दिमाग खराब हो गए। झूठ के सांप के लिए तूने हमारी नींद खोल दी। जैसे आंख खुलते ही स्वप्न का देखा संसार झूठ हो जाता है, ऐसे ज्ञान में जब तुम जगते हो तो नींद में किए गए तुम्हारे पुण्य और पाप कर्म दग्ध हो जाते, हिसाब किताब खत्म। इसलिए कृष्ण कह रहे हैं कि निश्चिंत हो तो इस ज्ञान नौका में बैठ। यतनासि समिद्धो अग्निर भस्मासात कुरुते अर्जुन, ज्ञान अग्नि सर्वकर्माणि भस्मसात कुरुते तथा। हे अर्जुन, जैसे प्रज्वलित अग्नि ईंधन को भस्ममय कर देती है, वैसे ही यह ज्ञान रूप अग्नि संपूर्ण कर्मों को भस्ममय कर देता। ये ज्ञान अग्नि अगर तुम्हारे अंतःकरण में जल गई, तुम्हारे समस्त शुभाशुभ कर्मों को स्वाहा कर देगी। जैसे बाहर अग्नि में तुम कोई लकड़ी डालो, गंदी डालो, अच्छी डालो, कोई समिधा डालो, सामग्री डालो, अग्नि सब कुछ स्वाहा कर देती, नष्ट कर देती। इसी तरह से यह ज्ञान अग्नि तुम्हारे समस्त कर्मों और समस्त संस्कारों को दग्ध कर देती। भाई इसमें मुझे एक बात जोड़नी है, ज्ञान किसको कहते हैं? शब्दों को सुनना ज्ञान नहीं है। शब्द की अर्थ में अनुभूति और स्थिति हो जाए उसे कहते ज्ञान। अर्थात जो तुमने सुना उसको सुनते सुनते मन निश्चल, निर्विचार, चेतना जगी, समाधि हुई, यह निर्विकल्प समाधि ही ज्ञान है। अगर ये नहीं हुआ तो खाली शब्द सुनने से तुम्हारे कर्म दग्ध नहीं होंगे, तुम्हारे संस्कार समाप्त नहीं होंगे।
तो ज्ञान शब्द का अर्थ अच्छे से समझ लीजिए। ज्ञान शब्द का अर्थ शब्द ही नहीं, उन शब्दों में निहित उन गहन अर्थों की ओर। मील पत्थर पे लिखा हो बंबई 400 किलोमीटर दूर, तो मील पत्थर इशारा दे रहा है कि इस मार्ग में चलिए, चलते जाइए, चलते जाइए, डिस्टेंस कम होता जाएगा। पर जिस बोर्ड पर, जिस मील पत्थर पर ये लिखा हो बंबई, क्या वो बोर्ड बंबई होता है? तुम्हें बोर्ड लिखा मिल जाए बंबई और तुम वहीं डेरा डाल के बैठ जाओ कि पहुंच गए बंबई। बंबई की सीमा रेखा में पहुंच जाओ और वहां लिखा है कि ये है Bombay, this is Bombay, Bombay welcomes you लिखा हो और तुम उसी बोर्ड के नीचे बैठ जाओ, तो उस शहर का जो भी कोई लाभ है या जो भी कुछ कार्य है वहां बोर्ड के नीचे बैठ के तो नहीं हो जाएगा। ज्ञान के शब्द सिर्फ मील के पत्थर है और इन मील पत्थरों को आधार बना पहुंचना वही है। राजयोग में यम नियम आसन प्राणायाम करते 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 निर्विकल्प समाधि तक पहुंचता है और ज्ञान में ज्ञान चिंतन करते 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 निर्विकल्प समाधि तक पहुंचता है। पर इसमें यह बात भी समझने की है, जिसका अंतःकरण परिपूर्ण रूप से शुद्ध नहीं है उसे ज्ञान सुनने के बाद यम नियम आसन प्राणायाम ये सब साधन करने होंगे ताकि उस स्थिति तक पहुंच सके। जिसने ज्ञान सुनने से पहले, देखिए राजयोग पहले कह चुके भगवान, राजयोग यज्ञ है, प्राण निग्रह यज्ञ है, इंद्रिय को रोकना यज्ञ है, मन का निग्रह यज्ञ है, जप यज्ञ है, स्वाध्याय यज्ञ है। जिसने ये सब किया उसकी तैयारी हो गई। ऐसा व्यक्ति ज्ञान सुनते ही तुरंत स्थिति हो गई। पर जिसकी ज्ञान सुन के भी स्थिति नहीं हो रही उसको दूसरे साधन करने पड़ेंगे और किए बगैर छुटकारा होगा नहीं। न हि ज्ञानेन सदृश्यम पवित्रमिह विद्यते तत्स्वयं योग संसिद्धिः कालेनात्मनि विन्दति इस संसार में ज्ञान के समान पवित्र करने वाला और कुछ भी नहीं है। और उस ज्ञान को कितने काल से अपने आप समत्व बुद्धि रूप योग के द्वारा अच्छी प्रकार शुद्धांतकरण हुआ पुरुष आत्मा में अनुभव करता है। जो बात मैं बोल रही हूँ वही बात अगले श्लोक में आ रही। जिसका अंतःकरण शुद्ध है, योग समसिद्धि। Let me say it, gyan and yoga are not two different things, they are not two different path, they are complementary to one another. You can not say that yoga is a different path from jnana yoga. Yoga is very much part of gyan, because Raj Yoga will give you the optimum level of concentration, purity, consolidation, focused, very much focused. आसन और राजयोग का अभ्यास, राजयोग के जितने अंग हैं इनका अभ्यास करने के लिए सारे नियम आ जाएंगे। ब्रह्मचर्य, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय सब आ जाएंगे। You can not से कि हम तो ज्ञान योग के साधक हैं, हमें क्या लेन देन इससे। तो भाई जो जिसके अंतःकरण में संतोष नहीं है, जो बात बात पे भड़क जाता है और मरने मारने पर उतारू हो जाता है, जिसमें अहिंसा नहीं है, जिसमें समर्पण नहीं है, जिसमें स्वाध्याय नहीं है, जिसमें असत्य नहीं है, वो ज्ञान सुन भी लेगा तो भी क्या होगा? कुछ भी नहीं। योग समसिद्धि, जिसने इस योग की सिद्धि की है, अंतःकरण शुद्ध किया है, उस व्यक्ति के लिए ख्याल करना, उस व्यक्ति, there is a big condition which is applied, it's a big condition. भगवान ने एक शर्त रख दी, ज्ञान अग्नि उसी के पाप कर्मों और पुण्य कर्मों को दग्ध करेगी जिसका योग सिद्धि हो गया हो, जिसका अंतःकरण शुद्ध हो, जिसके लिए संसार असत और ईश्वर ही सत्य है, ऐसे अंतःकरण वाले व्यक्ति को यह ज्ञान पवित्र कर देता है। उसके लिए ज्ञान से बड़ा और कुछ पवित्र करने वाला नहीं। पर जिसका अंतःकरण शुद्ध नहीं, वो ज्ञान का भी अभिमान कर लेगा और ज्ञान को अपने बंधनों को और कसने के लिए इस्तेमाल करेगा।
सुन लिया अहम ब्रह्मास्मि, अब इसी अहम ब्रह्मास्मि को वो इस्तेमाल करता है, आराम से देर तक सोता है, तमोगुणी जीवन जीता है, रजोगुणी जीवन जीता है, यहाँ वहाँ भटकता फिरता है। पूछो ये क्या कर रहे हो? बोले मैं तो ब्रह्म हूँ, मेरा चलना ब्रह्म, सोना ब्रह्म, खाना ब्रह्म, पीना ब्रह्म। तो ऐसे व्यक्तियों के लिए मैं कहती हूँ उन्हें ब्रह्म का भ्रम हो गया। सुनना काफी नहीं, सुनना शुरुआत है। It is step number one. इसीलिए you can not bypass all these other tools which are needed to purify your mind, which are very much needed so that you live a balanced life. और संयमित जीवन वही जी सकता है जिसके मन में संयम। अगला श्लोक, श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा परां शांति मच्चिरेणाधिगच्छति। जितेंद्रिय तत्पर हुआ श्रद्धावान पुरुष ज्ञान को प्राप्त होता है और ज्ञान को प्राप्त होकर तत्क्षण भगवत प्राप्ति रूप परम शांति को प्राप्त हो जाता है। ये ज्ञान किसको मिलेगा? See how many conditions are coming. How many conditions? Condition number one, shraddha हो। कंडीशन नंबर टू, संयत इंद्रिय हो। श्रद्धा किसको कहते? विचार सागर कहता है ईश्वर ते गुरु में अधिक धारे भक्ति सुजान। ईश्वर में अविश्वास हो सकता है, गुरु में नहीं। और गुरु को ईश्वर के समान देखे, ये है श्रद्धा। No doubt, no questions, complete surrender and your faith is intact. जिसे गुरु पर संदेह, शक, ये पता नहीं है भी कि नहीं इनके पास, वो जो ये कहते हैं कि इनके पास है, अश्रद्धा ज्ञान को पल्लवित नहीं करेगी। श्रद्धा हो कैसी?
और कैसे? Just remember one thing, no doubt, no doubt, no suspicion. और गुरु साक्षात ईश्वर, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु ही ब्रह्मा, गुरु ही विष्णु, गुरु ही शंकर, गुरु ही साक्षात पर ब्रह्म। इस गहन श्रद्धा के बाद the only thing which a disciple is ought to do is yes master, जो कहे सत्य वचन। अब इसकी बात बड़ी अद्भुत है। कहते हैं गुरु नानक अपने उत्तराधिकारी को ढूंढ रहे थे, ये सबको पता था, वृद्ध हो चले, अब वो अपने सारे कार्य को किसी और को सौंपना चाह रहे। कुछ कुछ इस बात की भनक सबको थी और सब कोशिश कर रहे थे कि उनके नंबर अच्छे बन जाएं और गुरु उनको चुन ले। ऐसे गुरु नानक के पुत्र उनके पास बैठना पसंद नहीं करते थे, पर इन दिनों में वो भी साथ साथ रहे और दूसरे लोग भी। और गुरुओं के ढंग बड़े अद्भुत होते हैं। आपको अगर ये बताया जाए कि अच्छा आज ना आपका टेस्ट होगा तो आप तैयारी कर सकते हो, पर जब बिना बताए तुम्हें ये भी खबर ना हो कि you are being tested, how will you put up that facade, that false lies? No preparation time. रात का समय था, अचानक गुरु नानक बोले मेरा चोला गंदा है, सुबह स्नान के बाद क्या पहनूं, इसलिए जाओ धो लाओ। धो लाओ का मतलब सुखाओ भी, सुबह पहनना है तो सूखा पहनेंगे, गीला थोड़े। सब लोग कहते हैं महाराज अभी तो रात है, सर्दी के दिन है और बाहर बारिश भी है, चले भी जाए धो भी ले तो सूखेगा नहीं, तो कुछ और इंतजाम कर लेते, अभी तो ये नहीं हो सकता। सब अपने अपने तर्क दे रहे। गुरु नानक के एक शिष्य थे लहना, वो उठे, गुरु के वस्त्र उठाए और बाहर चल दिए। एक बोला पागल है, कहाँ जा रहा है इस समय, बेअकल आदमी।
पर वो दो ही घंटे में लौट आए। ना उनके कपड़े भीगे हैं, वो भी भीगा नहीं हुआ, वो वापिस लौट आए। सूखे हुए धुले हुए वस्त्र गुरु नानक के आगे रख दिए और प्रणाम करके चुपचाप बैठ गए। लोगों ने कहा, अरे धोया कैसे, सुखाया कैसे, इतनी तो बारिश थी। लहना जी बोले, पता नहीं, यहीं हो रही थी बारिश, नदी किनारे तो दिन चढ़ा था। बोले, रात में दिन कहां से आ गया? बोले, बाबे दिया बाबा ही जाने, पर मैं जहां गया वहां तो दिन था। एक दिन गुरु नानक अपने शिष्यों के साथ टहलते टहलते जंगल में निकल गए और जंगल में एक चादर से ढकी हुई लाश पड़ी थी। गुरु नानक कहते, जो मेरा शिष्य हो वो इसे खाए। आपके पुत्र लक्ष्मी चंद ने कहा, बाबे का दिमाग खराब हो गया है, मुर्दा खाने को बोल रहे, वो भी इंसान, क्या हो गया है इसको? एक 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 बहाना करके सब लोग खिसक गए, बच्चे खाली लेना और गुरु नानक। नानक बोले, क्या? बोले, गुरुदेव मैं रुका इसलिए हूं कि आप बताइए सिर की तरफ से खाऊं कि पैर की तरफ से खाऊं? संदेह नहीं है, शंका नहीं है, इनकारी नहीं है, फिर यही आज्ञा चाहता हूं, सिर की तरफ से खाऊं कि पैर की तरफ से खाऊं। और गुरु नानक का चेहरा इतना गंभीर और ऐसे क्रोध से भभक रहा है। वो कहते, खा, सिर की तरफ से खा। लहने ने चादर हटाई और कहते, चादर जब हटी नीचे कोई मुर्दा था ही नहीं, वहां मीठे पकवान पड़े हुए थे। क्या खेल है ये? गुरु अपने शिष्यों की श्रद्धा चेक करने के लिए एक बार एक और खेल खेला। कांच की बोतल में रंग भरा पानी डाला, बाल खोल लिए अपने, आवारा कुत्तों को रस्सी से बांध के अपनी कमर से बांध लिया, गंदे कपड़े, खूब कीचड़ से सने हुए कपड़े, रंगे हुए रंग वाली इस बोतल को मुंह में लगाएं और ऐसे झूमते हिलते हुए लगे चलने कि जैसे शराब पी रखी। वो बोतल शराब और चल रहे हैं कि लगे कि पियक्कड़ है। आवारा कुत्ते साथ लिए लिए गली में, करतारपुर की गली में लगे घूमने।
सब लोगों ने कंफर्म बोल दिया कि आज तक तो शंका होती थी, कभी कहता मुर्दा खाओ, कभी कहते आधी रात को चोला धो के लाओ, आज तो देख लो, आज तो दिख गया, पागल हो गया, हमारा गुरु पागल हो गया। जो किसी ने कोशिश की थोड़े से पास आके समझाने की कि गुरु क्या कर रहे हो, तो उन्हें पत्थर उठा उठा के मारे, सब भाग गए, बचे एक लहना जी। गुरु ने उठाया पत्थर मारने के लिए, वो भागे नहीं, हाथ जोड़ के सर झुका दिया कि ठीक से मार लो जहां मारना है। और नजदीक हो गए, और करीब हो गए और पैरों में गिर गए कि आप दूर में निशाना मारेंगे बाह में तकलीफ हो जाएगी, यहीं सर रख दिया, मार लो। ऐसा बेस बनाया, सबको दौड़ा दिया, सबको भगा दिया, लेना वहीं के वहीं। और ये एक तरह से इनकी आखिरी परीक्षा थी। लौटे तो स्नान कर, वस्त्र पहन, लहना को पकड़ एकांत स्थान में ले गए। तब तलक सांझ हो चली थी, रात आ रही थी, और एक वृक्ष के तले चट्टान पर बैठ इस घड़ी, इस मुहूर्त और पल में गुरु नानक ने लहने को तत्व ज्ञान का उपदेश दिया। ये ज्ञान का रहस्य क्या है उसको उजागर किया। और जिसका अंतःकरण शुद्ध था, जिसकी गुरु में गहरी श्रद्धा थी, उस लहने को गुरु के मुख से निकले एक एक शब्द को श्रवण करते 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 ही अंतर्ज्ञान हो गया। और मात्र कहते ये थोड़े से काल में ये दोनों गुरु शिष्य बैठे हैं और वार्तालाप के अंत में लहना समाधिस्थ हो गए। गुरु नानक का शिष्य उस परम समाधि का अनुभव कर रहा है। ठीक उसी घड़ी इधर ज्ञान सुना, इधर समाधि हो गई। गुरु नानक भी समाधिस्थ, लहना भी समाधिस्थ। गुरु और शिष्य का भेद खत्म हुआ, शिष्य गुरु हो गया, गुरु शिष्य में ही समाहित हो गया, एक हो गए। और अगले ही दिन सुबह सबके सामने आपने लहना को अपने गले से लगाया और आलिंगनबद्ध हो कहा कि आज से तू मेरे अंग लगा है, तेरा नाम अंगद है, तू मेरा ही अंग है, तू मेरा ही बाग है, और आज से इस गुरता गद्दी को मैं तुम्हें सौंपता।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।
ऋषि अमृत आश्रम द्वारा प्रकाशित मासिक पत्रिका, गहन आध्यात्मिक सूत्रों, स्वास्थ्य संबंधी लेख और विविध कार्यक्रमों की जानकारी से पूरित ये पत्रिका अब हिंदी व गुजराती दोनों भाषाओं में उपलब्ध। सदस्यता हेतु संपर्क करें शून्य एक तीन शून्य दो दो एक छह पाँच शून्य शून्य व शून्य एक तीन शून्य दो दो एक छह पाँच शून्य एक।
रे कोई कोई जाने।